Hello dear students, lecture number four pandas series में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और इसमें मैं आपके लिए बताने जा रहा हूँ कि कैसे डाटा एलिमेंट्स को कंडीशंस के थ्रू एक्सेस किया जाता है, रिट्रीव किया जाता है सीरीज़ में से। तो हम लोग चलते हैं और पाइथन में चलते हैं आपको लेकर के। ये आपका पाइथन है जिसमें आपकी जो सीरीज़ एस वन है ये है, पहले से मैंने क्रिएट कर रखा था पिछली क्लास में, अगर आपने देखा है तो ये सीरीज़ कैसे बनाई गई है आपको पता होगा। अब मैं एक सीरीज़ और बना लेता हूँ, S suppose S two is equal to P D dot series और ब्रैकेट में मैंने डाल दिया, सपोज़ कीजिए मैं स्टेट के नाम डाल देता हूँ इसमें यूपी, ये वैल्यूज़ हैं आपकी, थोड़ा स्ट्रिंग टाइप वैल्यूज़ डाल देता हूँ यहाँ पर, पंजाब और कॉमा एच पी हिमाचल प्रदेश हो गया, कॉमा बिहार हो गया, कॉमा यूके उत्तराखंड हो गया एंड राजस्थान। सपोज कीजिए कि ये मेरे एक दो तीन चार पाँच छः एलिमेंट्स हैं, ठीक है। और ये सीरीज़ क्लोज कर दिया। डिफ़ॉल्ट सीरीज़, सीरीज़ की जो इंडेक्सेस हैं वो डिफ़ॉल्ट हैं। एस टू में आपको दिखा देता हूँ, ये है आपके एस टू, ठीक है, with default indexes zero one two three four. अब सपोज़ कीजिए कि आपको आ, मैं जो आपकी सीरीज़ एस वन है इसमें मैं चाहता हूँ कि कौन सी वैल्यूज़ ऐसी हैं जो फोर से बड़ी है, ठीक है। I want to retrieve those values which are greater than four. तो इसके लिए अगर आप लिखते हो S one greater than four तो आपका जो रिजल्ट है इंडेक्सेस के साथ ट्रू फॉल्स में आने वाला है। जो ग्रेटर देन फोर होंगी वैल्यूज लाइक टेन, ये ट्रू आएगा, two false, three false, four false, fifteen true and सभी ट्रू आ जाएंगे। देखिए करके, तो इसका आउटपुट कुछ इस तरह से अपीयर होगा विद इंडेक्स नंबर्स, ठीक है। अगर ये डिफॉल्ट पोजिशनल इंडेक्स होते तो इंडेक्स नंबर्स आती, अभी इंडेक्स के नाम आ रहे हैं। लेवल जो आपने चेंज किया था, डी टाइप यहाँ पर बूल आ रहा है because the values are true false, ठीक है, बुलियन टाइप। लेकिन हमें सवाल यह है कि I want to display those elements whose values are greater than four.
दैट मीन्स हमें ए टेन आना चाहिए, ई फिफ्टीन आना चाहिए, एफ जी, ये सारी वैल्यूज़ दिखाई पड़नी चाहिए। कौन सी वैल्यूज़ जो ट्रू हैं, ये हम इसकी वैल्यूज़ मुझे नज़र आनी चाहिए। तो इसको करने के लिए आप सिंपली, मैं यहाँ प्रिंट के साथ लिख देता हूँ, विदाउट प्रिंट भी आ जाएगा प्रिंट। चलिए इसको दिखा देता हूँ पहले। यहाँ पर ये वाली जो कमांड है ये रिटर्न कर रही है ट्रू फॉल्स, तो इसके सामने सीरीज़ का नाम फिर से लगा के इस बूलियन वैल्यूज़ को जो, जो ये बूलियन क्रिएट कर रहा है, फॉल्स ट्रू क्रिएट कर रहा है, इसको ब्रैकेट में डाल दो तो ये ट्रू के लिए एस वन ऑफ ट्रू, जो भी ट्रू वैल्यूज़ होंगी उसके लिए आपको डिस्प्ले कर देगा। देखिए आपको वो वैल्यूज़ यहाँ पर आ रही हैं जो फोर से ग्रेटर हैं। You can see ten, fifteen, six, seven, eight, nine, ten, isn't it. और इसको आप चाहें तो जब कोडिंग में कर रहे हो, स्क्रिप्ट मोड में किसी फाइल के अंदर कोडिंग कर रहे हैं, तो इसमें प्रिंट लगाना मत भूलिएगा। इसे मैं बार बार आपको बता रहा हूँ, डिस्प्ले करने के लिए प्रिंट का इस्तेमाल करें, otherwise we are writing on the command prompt. ये आईडीएलई में हम कमांड प्रॉम्प्ट पर लिख रहे हैं इंटरैक्टिव मोड में, इसलिए हमें प्रिंट लगाने की ज़रूरत नहीं, ऑब्जेक्ट का नाम सीधा लिखोगे वो डिस्प्ले हो जाता है। इस तरह से हमें कंडीशनल रिट्रीवल, तो कई बार इस पर आउटपुट भी पूछा जा सकता है कि इस तरह से लिखा गया तो क्या आउटपुट आएगा, और देखिए यहाँ पर ये इस तरह से लिखा गया तो क्या आउटपुट आएगा, इस तरह से लिखा गया तो क्या आउटपुट आएगा, है ना। ये खाली ये कंडीशन डाल दी गई तो ट्रू फॉल्स के फॉर्म में आएगा, और उसके साथ सीरीज का नाम रिपीट कर दिया गया तो फिर ऐसा आएगा। अब देखिए दूसरी सीरीज़ हमारी क्या है, दूसरी सीरीज़ है हमारी ये यूपी पंजाब, इसमें जो वैल्यूज़ हैं ये है। मैं कहता हूँ जिसकी वैल्यू बिहार है वो मुझे डिस्प्ले कराना है, तो आई कैन राइट, देखिए यहाँ पर आई कैन राइट, ये मेरी सीरीज एस टू थी ना, S two is equal to, अगर मैं बिहार करता हूँ तो हमारा रिजल्ट ट्रू फॉल्स के फॉर्म में आएगा। बिहार वाला जो है उसको ट्रू आएगा, बाकी जो है फॉल्स आ गया। देखिए ये थर्ड इंडेक्स पर जो आपका है ये केवल ट्रू आ रहा है, दैट मीन्स यहाँ पर वैल्यू बिहार वाली है। इसको मैं एस टू प्रिंट करके आपको दिखा देता हूँ। You can see here this one is belonging to Bihar. तो हमें अगर इसे डिस्प्ले करना है तो क्या करना पड़ेगा, अब तो शायद आपको समझ में आ गया होगा। यहाँ पर सामने एस टू और ये सारी कंडीशन जो है वो स्क्वायर ब्रैकेट में डाल दो। Write the name of the series and put the condition square bracket, तो you will get the correct answer, that is three Bihar is being displayed. ठीक है, तो this is how we can retrieve the data और elements from the series using conditions. अभी आपको चाहिए S, S two not equal to Bihar अगर आप कर देते हैं तो एस जो बिहार नहीं है उसको छोड़ करके आ जाएगा डाटा। देखिए S two not equal to Bihar condition हो गई, so you will not get the data of Bihar in this series. This is how we can uh, retrieve the data conditionally from our uh, series, maybe string type series or maybe numeric type series, maybe रीनेम्ड इंडेक्सेस, चाहे ए बी सी डी उसके इंडेक्सेस हों, चाहे उसके डिफ़ॉल्ट इंडेक्सेस हों, दोनों में आप कंडीशनल रिट्रीवल कर सकते हैं। मैंने आपको दिखा दिया किस तरह से कंडीशनल रिट्रीवर किया जाता है। देखिए यहाँ से मेरा कंडीशनल रिट्रीव चला है। मैंने एक सीरीज़ और बना ली थी, ये आपकी एस वन थी और ये आपकी एस टू है, नई सीरीज़ जो बनाई है। एस वन प्रिंट किया है, S one greater than four क्या आया है, आप देख लीजिए, इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। S one of S one greater than four करके उसकी कंडीशन के अकॉर्डिंग वैल्यू आ गई। अगले में मैंने प्रिंट लगा दिया है। यहाँ पर मैं दूसरी सीरीज़ में टेक्स्ट से कंपेयर कर रहा हूँ, जिसका डाटा बिहार हो, जिसका एलिमेंट बिहार हो, तो ये ट्रू फॉल्स के फॉर्म में देता है पहले अगर खाली कंडीशन लिखते हैं, और उसके साथ आप सीरीज़ भी लगा देते हैं, series S two of S two equal to Bihar, so you are getting the same data. S two of S two not equal to Bihar, you are getting the data elements of those which are not having Bihar in this series. So, uh, that's it about from my side for conditional retrieval of the data, uh, from the series. So if you are new to the channel, please, uh, join the channel, uh, to get the latest videos, uh, more uh, notifications, and, uh, don't forget to share it and like it, share it with your friends, and, uh, put any comment in the comment section, whatever you want to ask about, uh, this series. And, uh, thank you very much for watching. Thank you.